हाथी की रस्सी की कहानी। एक बार एक आदमी रास्ते से कहीं जा रहा था। रास्ते में उसे एक वयस्क हाथी दिखा जो बहुत ही विशालकाय था, लेकिन इतना ताकतवर होने के बावजूद वो एक कमज़ोर रस्सी से बंधा हुआ था। वो आदमी अचानक वहाँ रुक गया। उसे ये देखकर बहुत ही आश्चर्य हुआ कि कैसे इतना बड़ा हाथी एक कमज़ोर रस्सी के सहारे बंधा रह सकता है, जबकि हाथी में इतनी शक्ति होती है कि वो बड़े से बड़े पेड़ों पहाड़ों को हिला सकता है। वो चाहे तो जंजीरों को तोड़ सकता है और आज़ाद हो सकता है, लेकिन वो इन रस्सियों से बंधा हुआ है, जबकि वहाँ कोई जंजीर पिंजरा नहीं है। ऐसा क्या कारण है जिसके कारण एक विशालकाय इस कमज़ोर रस्सी से बंधन मुक्त नहीं हो पा रहा है? इस कारण को जानने के उद्देश्य से वो महावत यानी कि हाथी का परीक्षक के पास गया और उत्सुकता पूर्वक उसने अपनी जिज्ञासा रखी। उसके महावत से उस आदमी ने पूछा, श्रीमान, ये विशालकाय हाथी जो एक सेकंड में तहस नहस कर सकता है, ऐसा क्या कारण है जिसकी वजह से ये एक कमज़ोर सी रस्सी से बंधा हुआ है और भागने की कोशिश भी नहीं करता? कृपया करके उत्तर दें। उस आदमी की बात सुनकर महावत ने उत्तर दिया, जब ये हाथी बहुत छोटा था तब मैं इसे इसी रस्सी के सहारे बांधा करता था। उस समय ये रस्सी इतनी मजबूत थी कि इसको तोड़ पाना इसके लिए बहुत ही मुश्किल था। उस समय इसने उस रस्सी को तोड़ने का बहुत प्रयास किया, कई बार चोटिल भी हुआ, पैरों से खून भी निकला, लेकिन इसके लिए इस रस्सी को तोड़ पाना मुमकिन नहीं हुआ। काफ़ी प्रयास करने के बाद असफल होकर इसने हार मान ली और असंभव मानकर रस्सी पर जोर लगाना भी छोड़ दिया। धीरे धीरे जब ये बड़ा हुआ, इसे अभी भी लगता है कि ये रस्सी इससे नहीं टूटेगी, ये इसे तोड़ने में असमर्थ है। इसने रस्सी को तोड़ने का प्रयास भी नहीं किया है। आज ये एक वयस्क बलवान विशालकाय हाथी है, लेकिन इसने रस्सी से हार मान ली। हालांकि ये किसी भी समय रस्सी तोड़कर अपने आप को बंधन से मुक्त कर सकता है, लेकिन बचपन की हार को जीवन की हार मानकर ये अब कोशिश ही नहीं करता। फलस्वरूप ये केवल एक कमज़ोर रस्सी से ही बंधा रहता है। ये बात जानकर वो व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा आश्चर्यचकित हो गया। दोस्तों, इस हाथी के समान ही हम में से जाने कितने लोग ऐसे हैं जो ये मान लेते हैं कि वो जीवन में कभी भी सफल नहीं हो सकते, क्योंकि पहले उन्होंने कोशिश की थी लेकिन असफल रहे। दोस्तों, हो सकता है कि सफलता का प्रयास पूरे मन से नहीं किया गया हो। हो सकता है उस बालक हाथी के समान हम पूरी ताकत से कोशिश न कर पाए हों, लेकिन इस समय आप किसी काम को करने में समर्थ हैं, लेकिन प्रयास नहीं कर रहे।